चलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो देखो NEET 2017 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लेके आए हैं। यहाँ पर भी हम आपको वही बताएंगे कि NCERT के किस पेज से कौन से सवाल पूछे गए हैं। तो देखो, आपने NEET 2019 देखा, वहां पर 88 questions direct from the NCERT। फिर 2018 देखा आपने तो वहां पर 83 questions direct from the NCERT। अब देखो क्या है, 2017 में 77 question that is direct from the NCERT। हम आपको ये बता रहे हैं कि अगर सिर्फ आप NCERT पढ़ते हैं तो इतने क्वेश्चंस आराम से आप करके आएंगे, और रिमेनिंग जो क्वेश्चंस है that is also from the NCERT but not direct from the NCERT। Clear? तो ये चीज, चलो तो हम देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। तो देखो ये जो है क्वेश्चन है, which of the following represent the order of horse. तो ये जो है आपका डायरेक्ट NCERT से नहीं है, आउट ऑफ NCERT है। अब यहां पर आपको दे रखा है क्या है, इस हॉर्स जो है उसका ऑर्डर जो होगा, क्या आपसे ऑर्डर ही पूछा है, क्या है, पेरिसोडेक्टाइली, ठीक है। अब क्या है, जीनस है और फैमिली, फैमिली जीनस स्पीशीज और सब स्पीशीज दे रखा है, तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा क्या, ए, ठीक है। तो ये सवाल आउट ऑफ NCERT था, आंसर ए, क्लियर। अब देखो नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन, तो देखो क्या है, which of the followings are found in extreme saline condition. Saline को हेलोफाइट्स भी बोलते हैं, सॉल्टी एरिया में जो रहेगा, क्लियर। तो देखो इसमें आंसर क्या है, आर्की बैक्टीरिया। अब बाकी सारे हैं उनको भी हम एक्सप्लेन कर दें। तो देखिए अब यहां देखिएगा कि आर्की बैक्टीरिया, अब यहां से देखो हम आपको पहले भी जो क्वेश्चन सॉल्व किया वहां पर आपको बताया है कि इस क्वेश्चन से और कितने सवाल पूछे जा सकते हैं, क्लियर। तो देखो अब देखो आर्की बैक्टीरिया है तो एक क्वेश्चन पूछ दिया, अब इससे क्या पूछा जाएगा, तो देखो क्या है, अब अगला सवाल ये बन सकता है कि ये क्या है, एडवर्स कंडीशन, हर्ष कंडीशन क्यों में क्यों सर्वाइव करते हैं, तो उसका रीजन देखो क्या है, archaebacteria are able to survive in a harsh condition because of the branched, ये सवाल पूछेगा, देखो because of the branch, देखो क्या है, because of the branch lipid membrane, ठीक, जो fluidity of the cell membrane को क्या करता है, रिड्यूस करता है, कि इसकी वजह कर ये हर्ष कंडीशन में। अब कौन कौन सा, तो इनमें कितने टाइप के देखो, एक क्या हो गया, हेलोफिल्स हो गए जो सेलाइन कंडीशन में। अब थर्मो एसिडोफिल्स, थर्मो मीन्स टेम्परेचर हो गया, एसिडिक कंडीशन हो गया, तो ये चीज हो गया देखो। और दूसरा मार्शी एरिया, जो कहा मार्शी एरिया का मतलब क्या हो गया, वो एरिया जहां पर एक तो क्या होगा, ऑक्सीजन सप्लाई कम होता है, ऑक्सीजन डेफिशिएंट होते हैं, और दूसरा मीथेन प्रोड्यूस कर, इनको हम मीथेनोजेंस भी बोलते हैं, that means methane producing. आगे अब देखो वही चीज, अब और अगला सवाल क्या पूछ सकता है, methanogens are present in the gut of several ruminant animals such as, याद रखिएगा काउ, बफेलो, ठीक है।
रिस्पॉन्सिबल फॉर, अब आप ये किस काम में, क्यों मिथेनोजेन इसको बोला, क्योंकि प्रोडक्शन ऑफ क्या कर रहा है, मीथेन, और क्या है, मेजर कंपोनेंट्स ऑफ बायोगैस क्या है, मीथेन है। ये भी सवाल आपसे पूछा जा चुका है। आइए तो देखिए, from the dung of this animals, clear. अब देखो माइकोप्लाज्मा, अब माइकोप्लाज्मा से भी ये सवाल पूछा जा चुका है, तो यहां पर भी हम बात कर लें तो mycoplasma are organism that complete completely lack a cell wall. तो अब माइकोप्लाज्मा से मतलब क्या हुआ, ये देखिए, बैक्टीरिया विदाउट सेल वॉल बोलेंगे। अब इनके पास सेल वॉल नहीं है, जिसकी वजह कर ये क्या करेगा, चेंज शेप, शेप को चेंज करता है। तो इसको हम इसकी वजह कर प्लियोमॉर्फिक बोलते हैं। मॉर्फ मीन्स क्या होता है, अपीयरेंस, और प्लियो मीन्स मेनी, कई तरह के शेप एज पर कंडीशन ये अपने आप को बदलते हैं, ठीक। और याद रखिएगा smallest living cell that means generally bacteria का 0.3 माइक्रोमीटर होता है, लेकिन इनका 0.1 माइक्रोन होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, साइज पे भी सवाल पूछ लेता है ये। अब ये क्या है, कैन लगा है, देखो कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, तो इसका मतलब माइकोप्लाज्मा क्या है, इससे रिलेट करके आप क्या बोलिएगा, फैकल्टेटिव एनएरोब। फैकल्टेटिव एनएरोब का मतलब हुआ can survive in the absence of oxygen but कर, ठीक है, मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जनरली सर्वाइव करता है, लेकिन ऑक्सीजन के एब्सेंस में भी सर्वाइव कर सकता है, ऐसे को फैकल्टेटिव एनएरोब बोलते हैं। क्लियर, तो ये आप देख लें। तो यहां से तो आपका आंसर इसमें क्या हो गया, देखो क्या डी। अब NCERT का पेज नंबर आपको दिख रहा है, मैं बोलूंगा नहीं, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पर टाइम भी बचाना होता है। क्लियर, तो आप देख लीजिए डी आंसर हो गया आर्की बैक्टीरिया। नेक्स्ट देखो, which which among the following are the smallest living cell. अभी क्वेश्चन किया, देखो बोला ना ऐसे लिविंग सेल, तो क्या करोगे, known without a defining cell wall, मतलब सेल वॉल नहीं है, ठीक है, pathogenic to plant as well as animal, NCERT का डायरेक्ट लाइन है, माइकोप्लाज्मा इसका आंसर हो गया, देख लीजिए, ठीक है। अब देखो, अब यहां से अब हम आपको बताएंगे कि वहां पर यह बताया था ये सारी चीजें, अब यहां पर आपको बताएंगे अगला सवाल इस पे क्या पूछा जा सकता है। तो आपको पता है कि क्या एंटीबायोटिक किसके अगेंस्ट लेते हैं, बैक्टीरिया, ठीक है।
तो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे पेनिसिलिन बात करें तो पेनिसिलिन जो है फर्स्ट डिस्कवर्ड एंटीबायोटिक है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने डिस्कवर्ड किया था। It is a by chance discovery, आप पढ़ते हैं अपने NCERT क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा। तो अब यहां पर क्या है, penicillin bacterial cell wall formation machinery को ब्लॉक कर देता है। क्लियर। अब यहां पर सेल वॉल है नहीं तो पेनिसिलिन इस पर काम नहीं करेगा। तो एक सवाल ये हो गया, ठीक है, due to absence of cell wall it is resistant to the antibiotic penicillin. बहुत इंपॉर्टेंट है, सवाल पूछेगा, ठीक है। अब वही जो फैकल्टेटिव एनारोबिक बताया था, देखो माइकोप्लाज्मा आर एरोबिक और फैकल्टेटिव, मतलब generally aerobic but can survive in the absence of oxygen. Clear. अब देखो, अब ये एक और सवाल जेनेटिक्स से अब रिलेट करके पूछ सकता है। बाकी देखो, देखो माइकोप्लाज्मा जोकर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, हमने आपको बताया था कि ये अपना शेप चेंज कर रहा है, ठीक है। क्यों? Because of absence of cell wall. Cell wall नहीं होगा तो ये अपने शेप को चेंज करेगा। अब ये देखो क्यों, शेप और साइज को क्या होगा, in response to the environmental condition. तो ये था। अब आ जाओ, तो देखो यहां पर आपका आंसर क्या होगा, माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाएं तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखो virus differ from the viroid, ठीक है, that means viroid differ from the virus. अब यहां पर जो है आपको पता है वायरस के पास क्या होता है, प्रोटीन कोट होता है, दैट इज कॉल्ड कैप्सिड, और उसके सिंगल यूनिट को हम बोलते हैं कैप्सोमेयर बोलते हैं, ठीक है। और क्या होता है, उनमें आइदर डीएनए और RNA as a genetic material होगा। लेकिन वायराइड में क्या होता है, इसको हम सिंपल बोलते हैं आरएनए, क्या है, फ्री आरएनए बोलते हैं। क्लियर, दैट मींस कि इसके पास प्रोटीन कोट नहीं है और वो इन्फेक्शियस है। क्लियर। तो देखो आप क्या दे रखा है, वायरस कंटेंट डीएनए, और ये डायरेक्ट, अब देखो इस पे सवाल कैसे आप पूछेगा, आपसे सवाल ये NCERT का लाइन है और आपसे सवाल ये पूछ लेता है कि वायरस के which of the following statement is correct और इनकरेक्ट। तो वायरस के पास सिर्फ डीएनए होगा, सिर्फ आरएनए होगा, या बोथ डीएनए आरएनए होगा, या आइदर डीएनए और आरएनए। तो आइदर डीएनए और आरएनए। तो देखो वायरस कंटेन डीएनए और RNA as a genetic material और इनके पास प्रोटीन कोट, और इसको हम बोलते क्या है आप, कैप्सिड, और सिंगल यूनिट को हम कैप्सोमेयर, ये भी NCERT में दे रखा है तो सवाल पूछ सकता है सिंगल यूनिट। अब देखिए वायरॉइड, ठीक, वेयर एज वायरॉइड के पास क्या होता है, no protein coat, that means इसको बोलते हैं फ्री आरएनए आपके NCERT में ब्रैकेट में दे रखा है, ठीक, मतलब only RNA as a nucleic acid, clear, this is the reason. अब तो साइज में क्या होगा, वाई, अब एक और डिफरेंस, तो साइज में क्या होगा, वायरॉइड स्मॉल होगा कंपेयर टू वायरस, ठीक है, ये चीज। अब उसी में एक एग्जांपल देखो, hepatitis D is a viroid that is carried in a capsid, मतलब protein coat of hepatitis B virus, ठीक है। आइए, स्मॉलेस्ट से स्मॉलर देन क्या है, वायरस, तो ये भी एक सवाल पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट जो आपके NCERT में दे रखा है ये भी सवाल देखो क्या है, डिजीज का नाम याद रखिएगा, क्या है, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। अब इनके पास एक और सवाल क्या है, lower molecular weight RNA, clear, ये चीज तो ये ध्यान रखिएगा। आंसर आप देख लीजिए क्या है, C, RNA molecules without protein coat, मतलब फ्री आरएनए, ठीक। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, an example of colonial algae, ठीक है। तो आपके NCERT में साहब पहले आप एक्सप्लेनेशन देखो, देखो हम बात करें, हम यहाँ पर आपको सारा एक्सप्लेनेशन इससे रिलेटेड और क्या-क्या सवाल पूछा जा सकता है। देखो बच्चे, अगर हम क्वेश्चन सॉल्व करें और उसका डायरेक्ट NCERT का पेज नंबर दिखा दें और आंसर दे दें, this is not a correct explanation. यहाँ पर हमारा मकसद ये है कि आपको जो क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं उस क्वेश्चन से और क्या सवाल पूछा जा सकता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्लियर। आइए तो देखो अब ऑप्शन चार है तो चार ऑप्शन से चार क्वेश्चन बनता है ना, बोलो हाँ ठीक है। आइए वॉल्वॉक्स क्या है, कॉलोनियल एल्गी, तो आंसर तो आपको मिल गया। अब देखो अब क्या है, यूलोथ्रिक्स है और स्पाइरोगायरा है, तो ये फिलामेंटस एल्गी होता है, क्लियर। अब आ गया क्लोरेला, तो क्लोरेला के बारे में हमने पहले भी आपको एक्सप्लेन किया था, पहले आपको बता दें स्फेरिकल शेप होता है। अब आगे सुनो, ठीक, स्फेरिकल शेप और क्लोरेला में क्या होता है, प्रोटीन कंटेंट बहुत ज्यादा होता है, इसी वजह कर इसे हम न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट के तौर पे यूज करते हैं और जनरली क्या एस्ट्रोनॉट और स्पेस ट्रैवलर इसे as a food supplement use करते हैं। NCERT का लाइन है और डायरेक्ट सवाल आपके एंट्रेंस में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट। आइए अब देखिए इससे आगे हम चले, sexual reproduction take place through fusion of two gametes, these gametes can be. हम हर एक क्या है नीट के जो सॉल्यूशन हम कर रहे हैं प्रीवियस ईयर का, उसमें हम आपको पूरा चैप्टर रिवाइज करा रहे हैं, क्लियर। आइए तो आइसोगेमस, आइसो मीन्स सिमिलर, ठीक है। तो देखो gametes can be flagellated, can be मतलब फ्लैजिलेटेड होगा तो मोटाइल होगा, नॉन फ्लैजिलेटेड होगा तो नॉन मोटाइल। तो दोनों गैमेट नॉन फ्लैजिलेटेड, तो मतलब दोनों गैमेट नॉन मोटाइल, शेप साइज दोनों में सेम, दोनों गैमेट मोटाइल मतलब फ्लैजिलेटेड। तो the gametes can be flagellated that means motile and similar size, कौन हो गया, यूलोथ्रिक्स। आगे देखो तो मतलब यूलोथ्रिक्स का ऐसे सवाल पूछ सकता है, non flagellated non motile but similar in size, तो क्या हो गया, स्पाइरोगायरा। क्लियर? आगे देखो, एन आइसोगेमस क्या है, gametes are dissimilar in size as in the species of you, क्या है, यूडोरीना, यूडोरीना आपके NCERT का लाइन था, यहां पर हमने दे दिया। आपके एंट्रेंस में एक चीज और पूछता है, ये इसको भी कहां, इसको बोल देता है फिजियोलॉजिकल एन आइसोगेमस, ये भी ध्यान रखिएगा। क्लियर? मतलब क्या है, इस, ये नॉन मोटाइल है लेकिन शेप क्या है, सेम है। आ जाइए ऊगेमस, यहां पर क्या है, शेप दोनों का अलग है और एक मोटाइल है और दूसरा non motile, that means female large size and non motile, male gametes are क्या है, मोटाइल एंड स्मॉल साइज। ठीक, एग्जाम्पल याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर? सबसे ज्यादा इस पर सवाल पूछता है। क्लियर है ना? चलो अब आंसर देखो, आपको पता है आंसर, ठीक है, ए था, हमने बता दिया। क्लियर? देखो पूरा एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट हम आते हैं, आ जाइए, क्या है, सेलेक्ट द मिसमैच आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो अब इससे और भी सवाल पूछा जा सकता है। तो देखो क्या हो गया, हॉर्स टेल क्या होता है, इक्विजेटम हॉर्स टेल का साइंटिफिक नेम इक्विजेटम टेरिडोफाइट्स है। क्लियर? अब देखो टेरिडोफाइट्स में मेजोरिटी ऑफ टेरिडोफाइट्स क्या होता है, होमोस्पोरस होता है, लेकिन सेलेजिनेला और सेल्वेनिया हेट्रोस्पोरस होता है। तो देखिए in majority of the pteridophytes all the spores are similar kind, ठीक है, दैट मींस होमोस्पोरस। लेकिन सेलेजिनेला सेल्विनिया बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान रखिएगा, क्या हो गया, हेट्रो। तो देखो क्लियर, तो क्या है सेल्विनिया क्या है, मतलब अभी देखो बाद में करेंगे हम, मतलब ये क्या है सही, इक्विजेटम ये भी सही, ठीक। पाइनस क्या है, मोनोइशियस है, दैट मींस ये गलत हो गया, ठीक। और साइकस क्या है, डाइशियस है। क्लियर? तो ये सही हो गया, तो आप आंसर देख लो डायरेक्ट, ठीक, तो आपका आंसर ठीक। क्लियर? पूरा एक्सप्लेनेशन हम आपको दे रहे हैं। आइए next, next zygotic meiosis is characteristic of. तो देखो जिनमें क्या होता है, जिनके एडल्ट हैप्लॉइड होते हैं तो उनको क्या है, इनका जाइगोट बनेगा। अब जाइगोट को क्या है, क्या है, जाइगोट डिप्लॉइड होता है और एडल्ट हैप्लॉइड है, तो मियोसिस कहां पे होगा, जाइगोट पे होगा, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं zygotic meiosis. That means life cycle तीन हो गया, ठीक है, एक हो गया हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, दूसरा डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, तीसरा हैप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। तो आइए देखिए हम एक्सप्लेनेशन देते हैं, इससे रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर भी इसी से आपको दिखेगा। तो देखो कैरेक्टर हैप्लो या पूरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। और ये दे रखा है देखो डोमिनेंट बॉडी कहां, मतलब उनके लाइफ साइकिल में सबसे ज्यादा कौन पाया जा रहा है, ठीक है। तो देखो हैप्लॉन्टिक नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि वहां पर क्या है, ज्यादा हैप्लॉइड कंडीशन पाया जा रहा है। तो गैमेटोफाइट हैप्लॉन्टिक मतलब डोमिनेंट है, और ये क्या हो गया, एन, ठीक। अब देखो यहां पर, यहां पर क्या है, हैप्लोडिप्लोन्टिक मतलब दोनों, तो क्या है गैमेटोफाइट, ब्रायोफाइटा में डोमिनेंट गैमेटोफाइट, और क्या है टेरिडोफाइट में स्पोरोफाइट, ये एन होता है और ये टू एन होता है, ये हैप्लॉइड ये डिप्लॉइड, याद रखिएगा। अब क्या है डिप्लॉन्टिक में स्पोरोफाइट, ठीक, डोमिनेंट हो गया, क्लियर। अब आ जाइए टाइप्स ऑफ मियोसिस, हैप्लॉन्टिक है तो जाइगोट में मियोसिस होगा और एडल्ट हैप्लॉइड तो मियोसिस, और आपका सवाल ही यही था, ठीक है। अभी एग्जांपल देख लीजिए क्या है, most of algae and fungi, clear, समझ में आ रहा है। आइए मोस्ट ऑफ एल्गी मतलब सारे एल्गी नहीं, मोस्ट ऑफ ज्यादातर। आगे देखिए फिर क्या है, स्पोरिक मियोसिस, स्पोरिक मियोसिस मतलब ड्यूरिंग क्या है, स्पोर फॉर्मेशन मियोसिस हो रहा है। अब नंबर ऑफ बॉडीज यहां पर सिर्फ गैमेटोफाइट दिख रहा है, यहां पर गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट दोनों है, यहां पर भी गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट दोनों है, ठीक। अब देखिए types of alternation of generation, तो देखो होमोमॉर्फिक, हेट्रोमॉर्फिक और क्या है हेट्रोमॉर्फिक, मतलब यहां पर सिर्फ गैमेटोफाइट एक ही जैसा पाया जा रहा है तो होमो मीन्स सिमिलर हो गया और मॉर्फिक मीन्स अपीयरेंस। हेट्रो क्योंकि दो पाए जा रहे हैं, गैमे, गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट, ये भी हेट्रो क्यों, क्योंकि गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट पाए जा रहे हैं, क्लियर। तो ये ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल देखो most of the algae and fungi. अब देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप देखो क्या है, पहला फ्यूकस, ठीक, तो आप देखो कहां फ्यूकस यहां पाया जा रहा है, दैट मींस ये डिप्लोन्टिक है। तो फिर ये कैसा है, यहां पर कौन सा मियोसिस है, स्पोरिक मियोसिस, क्लियर। अब देख लीजिएगा नेक्स्ट क्या है, फ्यूनेरिया, दैट मींस क्या हो गया, मोसेस ब्रायोफाइट्स, तो देखो यहां पर हैप्लोडिप्लोन्टिक हो गया। अब देखो नेक्स्ट क्या है, क्ले माइडो, हाँ पॉलीसिफोनिया हो गया, ठीक है, और आपको कहां गया, कहां गया, टेरिडोफाइट्स, और यहां सम एल्गी, ठीक। तो ये चीज, तो अब यहां पर से आप देखिए क्लियर है ना, सही से देख लीजिएगा, Polysiphonia, Ectocarpus, Kelps, Bryophyta and Pteridophyta, ठीक। तो देखो क्या 42 पेज से और आपका क्लेमाइडोमोनास आंसर हो गया, ठीक है। तो यहां पर क्लेमाइडोमोनास लिख दें, क्लियर आ रहा है समझ में, तो ये ध्यान रखिएगा, फ्यूकस यहां लिखा था, ठीक है। तो फ्यूनेरिया आपने देख लिया, मार, मार्केंशिया भी ब्रायोफाइटा, दैट मीन्स ये ब्रायोफाइटा हो गया, ब्रायोफाइटा हो गया, ठीक है, और ये एल्गी है लेकिन यहां आ रहा है तो क्लेमाइडोमोनास। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, समझ में आ रहा है ऑप्शन पूरा एक्सप्लेन किया है, ठीक। आइए नेक्स्ट, अब इसी बेसिस पे देखिए अगला क्या है, life cycle of Ectocarpus and Fucus. देखो आ जाओ, एक्टोकार्पस यहां पर है, ठीक है, मतलब हैप्लोडिप्लोन्टिक, फ्यूकस मतलब डिप्लोन्टिक। तो पहले आप क्या लिखा था, हम्म, तो देखो एक्टोकार्पस हैप्लोडिप्लोन्टिक और फ्यूकस डिप्लोन्टिक, क्लियर है? तो देखो क्या हो जाएगा, बी। क्लियर, साफ आपके NCERT में दे रखा है सीधे सीधे। आइए नेक्स्ट पे क्वेश्चन पे आ जाए। In case of poriferans, the spongocoel is lined with flagellated cells called choanocytes. सीधे अब देखो कोइनोसाइट तो हो गया आंसर, अब हम इसको एक्सप्लेन करें बाकी ऑप्शन, तो देखो क्या है। अब देखो कोइनोसाइट्स, अब पूछ देगा इसका दूसरा नाम क्या है, तो कॉलर सेल, ठीक। अब देखो form the lining of the spongocoels and canal, कौन सा वाटर कैनाल इन पॉरीफेरा, ठीक है। अब देखो flagella, flagella in collar cell provide circulation for the water, ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, वाटर कैनाल सिस्टम किसमें पाया जा सकता है, पाया जाता है तो पॉरीफेरन्स में। अब ऑस्टिया और osculum, osculum exit pore single in number होता है, दैट इज ऑस्कुलम, और entry pore many in number that is called ostia. Clear, ये चीज। अब ये आपके NCERT में नहीं है, अब यहां पर हमने बता दिया, ऑप्शन दिया है तो क्या है, मेसेनकाइमल सेल, ठीक है, between the two layer is a thin space called mesenchyma, जिसको मेसेनकाइल भी बोलते हैं, ठीक है। तो mesenchyma consist of a proteinaceous, ये बात आपके NCERT में दे रखा है, ठीक है, लेकिन क्या है, मेसेनकाइमल सेल नहीं, ठीक। तो ये क्या है, तो, तो सवाल क्या पूछेगा, स्पाइक्यूल्स या स्पॉन्जिन फाइबर का केमिकल कंपोजिशन क्या है, प्रोटीनेशियस। क्लियर, प्रोटीन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। और ये करता क्या है इसके बारे में, ये भी एक सवाल, support body skeleton, body skeleton को सपोर्ट करता है। क्लियर, तो आप आंसर देख लीजिए, ठीक, साफ एकदम ध्यान से आगे बढ़ते हैं हम। क्या है, an important characteristic that Hemichordata share with chordates, ठीक। तो आपके NCERT में राइट साइड पेज पे साफ डिफरेंस दे रखा है, लेफ्ट साइड पे पेज पे हेमिकोडेटा दे रखा है। देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमने यहां पर बताया, देखो ventral tubular nerve cord and ये ऐसे And pharynx with without gill slit, किसका? नॉन कॉर्डेट का कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है। अब देखो फेरिंग्स विथ गिल स्लिट क्या है? Hemichordate as well as in chordate, तो यही तो बोला शेयर कर रहा है, तो फिर क्या बोलेंगे? Pharynx with gill slits, clear है ना ये। अब क्या है? एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड किसका है? नॉन कॉर्डेट्स का है और हेमिकॉर्डेटा, वहां पर नोटोकॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो देखो आपका answer B, pharynx with gill slits, clear, ध्यान रखिएगा। अब देखो यहां से हम एक बात आपको बता दें, NEET 2020, तो आप जो है बॉक्स को जो दे रखा है डिफरेंस कोडेट्स और नॉन कोडेट्स, उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आइए नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है, which among these is correct combination of aquatic mammals, ठीक। तो देखो डॉल्फिन, सील, ठीक। अब देखो मतलब ये मैमल्स में नहीं, तो देखो एक्सप्लेनेशन क्या है, शार्क हो गए और ट्राइगॉन। तो आपसे अब देखो ट्राइगॉन से एक पूछेगा, ट्राइगॉन को और क्या बोलते हैं? स्टिंग रे, क्लियर। का किसका है? कॉन्ड्रियोकाइटिस मतलब कार्टिलेजिनस फिश, वेल और क्या है? डॉल्फिन और सील। तो देख लो आंसर क्लियर। तो देखो क्या हो गया आपका आंसर बी, समझ में आ रहा है इस तरीके से। NCERT पेज नंबर दे रखा है, आप देख लीजिए। नेक्स्ट आ जाए हम, root hair develop from maturation zone. तो अब आपसे पूछेगा कि बताओ कौन-कौन सा रीजन होता है रूट में, ठीक। तो देखो, तो एक तो हम बात करें तो यहां से सबसे जोन, ये रूट कैप जोन नहीं है, तो पहले तो हम बात कर रहे हैं, देखो यहां से जो सवाल, एक तो क्या हो गया मेरिस्टेमेटिक जोन, दूसरा जोन ऑफ क्या है सेल इलोंगेशन, फिर उसके बाद zone of cell maturation, clear. तो देखो रूट कैप के बारे में सवाल क्या पूछेगा, root cap like cap like thimble structure present at the tip of root, लेकिन ये क्या होगा, एब्सेंट इन एक्वेटिक प्लांट्स में ये नहीं होता है, क्लियर, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये क्या करता है, मतलब मेरिस्टेमेटिक जोन को क्या है, डैमेज डिस्ट्रॉय होने से बचाता है, म्यूसिलेजिनस सिक्रीशन भी करता है। क्या लिखेंगे ये, to protect मेरिस्टेमेटिक जोन, मतलब डिवाइडिंग सेल को। क्लियर? तो देखिए अब यहां पर तो ये चीज, तो meristematic zone, zone of cell division, zone of cell maturation भी बोलते हैं, कीप डिवाइडिंग क्योंकि मेरिस्टेमेटिक है, ये ध्यान रखिएगा। 1.2 mm लॉन्ग NCERT में दे रखा है तो सवाल पूछ सकता है। आइए जोन ऑफ इलोंगेशन ये भी याद रखिएगा, four point four two eight M M in length हो गया। अब यहां पर देखो ये क्या हो गया, cell lost ability to divide, ठीक है, क्लियर है। हाँ, अब बोलेगा रूट जो लेंथ में इंक्रीज होता है तो due to this zone, clear. आगे देखिए जोन ऑफ सेल मैच्योरेशन, तो देखिए forms bulk of root contain, मतलब मेजर पार्ट आपसे फिर पूछेगा मेजर पार्ट कौन हो गया, zone of cell maturation, cell ability to, ये भी डिवाइडिंग कैपेसिटी लॉस्ट कर गया, डिफरेंशिएट। अब देखिए यहां से जो सवाल पूछेगा रूट हेयर का फंक्शन क्या होता है, increase surface area for absorption of water and minerals, ठीक। इसी तरह ऑड ग्रोथ स्टेम में होता है जिसको हम बोलते हैं क्या, ट्राइकोम। क्या होता है, स्टेम में होता है। क्लियर? जो सरफेस एरिया क्या है, एब्जॉर्ब, ये ट्रांसपीरेशन, ठीक है, वाटर लॉस। क्लियर? तो ये देख लो आप, आगे बढ़ते हैं हम। क्लियर? कहां मैच्योरेशन जोन में पाया जा रहा है। नेक्स्ट आइए, the plants which produce characteristic pneumatophores, ये तो इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमेशा पूछा जाता है, ठीक है। एंड शो विविपेरी, मतलब विविपेरी का मतलब उसी प्लांट पे सीड तब तक रहेगा जब तक प्लांटलेट स्ट्रक्चर ना डेवलप कर दे, ठीक है। क्यों? क्योंकि अग, क्योंकि ये कहां ग्रो कर रहा है, किस प्लांट में होता है, हेलोफाइट्स, मतलब क्या हो गया, ऑक्सीजन सप्लाई कम है और सॉल्टी एरिया है, और सीड जैसे सॉल्टी एरिया में ड्रॉप होगा दैट मींस हाइपरटोनिक, तो क्या होगा, एक्सोस्मोसिस, श्रिंक कर जाएगा और सीड क्या है, लॉस्ट देयर विएबिलिटी, ठीक है, मतलब जर्मिनेशन कैपेसिटी लॉस्ट कर जाएगा, इसीलिए प्लांट पे ही रह करके ये जर्मिनेट करते हैं। क्लियर? तो क्या होगा, बिलोंग्स टू हेलोफाइट्स। क्लियर? तो देखो एक्सप्लेनेशन है। फिर अब देखो इससे सवाल, क्योंकि ये जो न्यूमेटोफोर्स जो होते हैं वो रूट का अगेंस्ट ग्रेविटी ग्रो करता है, ठीक है, और किस काम में, रेस्पिरेटरी रूट भी बोलते हैं, that means exchange of gases करने के लिए, ठीक। तो ये चीज दे रखा है, देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल ये तो जरूर याद रखिएगा, राइजोफोरा। क्लियर? आ जाइए, बाकी आप दे रखा है, ये उसके पोर्स को बोलते हैं, देख लीजिए क्या हो गया, ए हेलोफाइट्स। चलो अब देखो क्या, in bougainvillea the thorns are are the modification of, तो देखो एक्सप्लेनेशन हम देखते हैं। देखो यहां पर क्या है, एक्सिलरी बर्ड किसका, देखो साफ स्टेम, NCERT का लाइन है, डायरेक्ट सवाल पूछा है। Axillary bud of the stem may also get modified into woody straight. अब एग्जांपल जरूर बॉगेनविलिया तो पूछा, और एक और एग्जांपल आपके NCERT में दे रखा है सिट्रस, तो ये भी ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर हो गया क्या, बी। क्लियर। देखो पेज नंबर 68 9, नेक्स्ट हम बात करेंगे कोकोनट फ्रूट इज आ, ठीक है, तो साफ लिखा है क्या, ड्रूप। बाकी तीन तो एक्सप्लेन ही नहीं किया आपका NCERT, चलो फिर भी हम यहाँ पे एक्सप्लेन कर देते हैं कि जब ऑप्शन दिया है तो आगे पूछ सकता है, ठीक है, लेकिन जन ज्यादा चांसेस है नहीं, ठीक है। बेरी इट इज यूजुअली क्या है, मेनी सीडेड, ठीक है, ये ध्यान रखना फ्रूट, ठीक है, कहां से डेवलप्ड होता है, पोलिकार्पिक सिंकार्पस, ठीक है, सुपीरियर ओवरी। क्लियर। अब आपको सीधे यहां पर क्या है, एग्जाम्पल याद रखना है। नट ड्राई है, लेकिन ड्राई और क्या है, सिंगल सीडेड फ्रूट है। अब ये किससे डेवलप, सुपीरियर बाई या पॉलीकार्पिक ओवरी से। अब यहां पर आपको क्या है, एग्जाम्पल इनका याद रखना है। क्लियर। अब देखिए कैप्सूल दे रखा है इस तरह से। अब जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो सवाल और इससे रिलेटेड पूछा जा सकता है, ड्रूप। देखो डेवलप फ्रॉम द मोनो, आपसे सवाल NCERT में दे रखा, मोनोकार्पेलरी सुपीरियर ओवरी और वन सीडेड। तो अभी तक तो ये नहीं पूछा है, तो ये भी पूछ सकता है। क्लियर। एग्जाम्पल यहाँ कोकोनट दिया तो दूसरा एग्जाम्पल मैंगो आपको ध्यान रखना है, ठीक। अब अगला जो सवाल ड्रूप से पूछेगा, एंडोकार्प ऑफ ड्रूप कैसा होता है, नेचर हार्ड होता है, रिजिड, ठीक है, तो फिर इसको हम बोलते हैं स्टोन फ्रूट। तो बोलेगा क्यों हम स्टोन फ्रूट बोलते हैं इसको, ड्रूप को, तो रीजन क्या है, इसका एंडोकार्प जो होता है वो हार्ड और रिजिड होता है, ठीक है। अब आगे देखिए, इन कोकोनट इडेबल पार्ट क्या होता है, ये आगे आपको दिखेगा, ठीक है, लिक्विड एंड सॉलिड एंडोस्पर्म, ठीक है, ध्यान रखिएगा। मैंगो में इडेबल पार्ट फ्लेशी क्या है, मेसोकार्प। तो ये भी सवाल पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। आइए नेक्स्ट हम बात करें, तो देखो इसका आंसर आपको मिल गया डी। क्लियर। आइए नेक्स्ट देखें क्या है, which of the following is made up of dead cell, ठीक है। तो देखो ये क्या है, लिविंग, लिविंग और ये भी लिविंग, तो फिर क्या हो गया, फिर क्या है, फेलम। तो देखो आप एक्सप्लेनेशन, फेलम और cork is a tissue formed on the outer side of cork cambium, it is composed of dead cell. अब देखो यहां पर the cell wall become impervious due to suberization. Suberization का मतलब Suberin deposition. Impervious मतलब इम्परमिएबल टू वाटर, यहां से पानी नहीं पास करेगा, क्लियर। और डेड क्यों हुआ? ड्यू टू सुबेरिन डिपोजिशन। तो देखिए आप, ठीक आ रहा है फेलोडर्म। नेक्स्ट पेज देख लीजिएगा। अब पेज इसलिए लिखा क्योंकि सारे ऑप्शन को ये बताने के लिए। आगे हम vascular cambium normally give rise to, ठीक है, तो क्या होगा? प्राइमरी जाइलम। देखिए आप, तो अब इसका एक्सप्लेनेशन, ये 18 में भी था सवाल, ठीक है। तो देखो सेकेंडरी वैस्कुलर टिश्यू, सेकेंडरी क्या है, xylem and phloem are formed by the क्या है, वैस्कुलर कैम्बियम। तो देखो आपको दिख रहा है, बाकी आगे दे रखा है, बाकी ये फेलोजेन फेलोडर्म। हाँ अब देखो हम आपके लिए बताएं NEET 2020 बहुत इंपॉर्टेंट। देखो प्लीज आप लोग जब NEET 2020 देख कर आए और हमारी वीडियो लेक्चर से आपको फायदा होता है तो प्लीज आप हमें बताएंगे, ठीक है। हम वेट करेंगे इस चीज़ का कि आप हमें बताते हो कि नहीं कि हमारे लेक्चर से आपको फायदा हुआ या नहीं, ठीक है। आइए, क्यों? क्योंकि ये चीज़ जो है ना बूस्टअप करता है एडुकेटर को। आइए तो ये देखिए क्या है, फेलोजेन, फेलम और फेलोडर्म कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, पेरिडर्म पूछेगा, ठीक। आइए बाकी चीज दे रखा है, आइए देखिए आंसर क्या है, बी, तो पेज नंबर दे रखा है। नेक्स्ट हम आ जाए, identify the wrong statement in contest to hardwood. एक, एक हार्डवुड होता है, दूसरा सेपवुड होता है। तो देखो हम बात करें, देखिए अब इससे और क्या-क्या सवाल पूछा जा सकता है, ये तो स्टेटमेंट बोल रहा है ना आपको। तो देखिए सेपवुड हार्डवुड, तो सेपवुड क्या है, आउटर पार्ट, आउटर को बोलते हैं, ठीक है, और इनर वाले जो होते हैं हार्डवुड। तो एक ये डिफरेंस हो गया, ये भी पूछ सकता है, बाहर वाले को क्या बोलते हैं सेपवुड, अंदर वाले को हार्ड क्या है वुड, ठीक। अब देखो अब यहां पर कोई डिपोजिशन नहीं तो ये लाइट इन कलर होता है, living cells are present in it, it is a, the functional part of the secondary xylem. तो which one of the following is a functional part of secondary xylem, ऐसे भी सवाल पूछेगा, कौन लिविंग पार्ट होते हैं और क्या है, लाइट क्यों होता है, डिपोजिशन नहीं। तो देखिए क्या है, they do not have any type of deposition in the central lumen due to which it is light in colour. Clear. आगे देखिए, the track tracheary element are not plugged by tylosis, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक।
अब देखिए तो दैट मीन्स यहां पर क्या होगा, इंफेक्शन होने का चांस होगा, ठीक। अब देखिए it is the less durable आ गया, इंपॉर्टेंट पूछेगा which of the following is less durable, hardwood या सेफवुड। ठीक, it is the less durable because it is susceptible to attack by the insect pathogen. एक तो ये पूछेगा, दूसरा पूछेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो आप बोलिएगा डिपोजिशन नहीं है, टाइलोसिस से प्लग्ड नहीं है, ठीक है, और क्या है, हाँ बस ये। अब आ जाइए यहां पर अगला, यहां से और क्या सवाल पूछ सकता है, ठीक है। डार्क क्यों है colour, deposition of this this this, ठीक है, रेनिन टेजिन, ठीक है, और ये क्या है, हेवियर इन वेट, वो लाइटर है। आगे देखिए मोर ड्यूरेबल क्यों, इसी की वजह कर, रेजिस्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्लियर है ना। और ये नॉन फंक्शनल, ये भी सवाल पूछेगा, part of the secondary xylem deposition है, क्लियर। तो देखिए डेड विथ हाईली लिग्निफाइड, ठीक, आइए देखिए क्या हुआ, it is identify the wrong statement in context of hardwood, ठीक, it conduct water and minerals efficiently, नहीं, क्या लिखा हुआ है यहां पर, जाइलम का काम वाटर मिनरल्स, और ये नॉन फंक्शनल है, क्लियर, तो ये बात गलत हो गया। नेक्स्ट देखिए क्या है, select the correct route of the passage of sperm in the male frog, direct सवाल, ठीक। तो देखो पैसेज याद रखिएगा, टेस्टिस वाजा डिफरेंशिया, किडनी, फिर कहां जाएगा, क्या है, बीडर्स डक्ट हो, कैनाल हो गया, यूरिनरी, यूरियो, यूरिनोजेनाइटल डक्ट हो गया, फिर क्लोएका, ये फिगर दे रखा है, ठीक। आइए तो यहाँ पर तो डायरेक्ट है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, क्लियर। आइए नेक्स्ट हम बात कर लें क्या है, which of the following components provide sticky, sticky character to the bacterial. तो क्या हो गया, सबसे क्या है, ग्लाइकोकैलिक्स। तो एक तो सवाल यहां से यह भी पूछ सकता है कि आप मेम्ब्रेन के बारे में बताइए, from outside to inside in bacterial cell, सबसे बाहर आउटर मोस्ट ग्लाइकोकैलिक्स, फिर उसके अंदर सेल वॉल, फिर उसके अंदर सेल मेम्ब्रेन। प्लांट में cell wall, cell membrane, animal में सेल मेम्ब्रेन, क्लियर। तो ये चीज हो गया, दे रखा है, ठीक। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें क्वेश्चन क्या हो गया, which of the following cell organelle is responsible for extracting energy from the carbohydrate to form ATP, ठीक, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लियर। तो देखो क्या है, बाकी हमने एक्सप्लेन कर दिया है। माइटोकॉन्ड्रिया आपसे सवाल, double membrane bonded cell organelle, यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया से एक सवाल ये बनता है कि आउटर कैसा होता है, कंटिन्यूअस होता है, limiting boundary of the cell organelle, लेकिन इनर में क्या होता है, फोल्डिंग होता है, ठीक है, जिसको हम क्रिस्टी बोलते हैं। फिर बोलेगा क्रिस्टी का फंक्शन क्या है, इंक्रीज सरफेस एरिया, ठीक है, और क्रिस्टी किधर होगा, मैट्रिक्स की तरफ, क्लियर। और जो आपका क्वेश्चन था वो यहां पर लिखा है site of aerobic oxidation of carbohydrate to generate ATP, clear. अब आपको आगे ऑप्शन है, एक्सप्लेन कर दें हम। लाइसोसोम सवाल पूछेगा, suicidal bag, clear, single membrane bonded cell organelle है और इनके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होता है, जैसे लाइपेज हो गया, प्रोटीएज हो गया, कार्बोहाइड्रेज हो गया, जो कि इन सबको लिपिड को, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, ठीक है, और ये एसिडिक पीएच पे एक्ट करता है, ठीक है, एट एसिडिक पीएच, और याद रखिएगा 5.5, 5 या 5.5, क्लियर। अब क्लोरोप्लास्ट आपको पता है, it is also a double membrane bonded cell organelle present in क्या है, प्लांट सेल्स, ठीक। तो देखिए फोटोसिंथेसिस करेगा, किचन ऑफ सेल बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ the cell बोलते हैं। राइबोसोम, तो राइबोसोम के बारे में सवाल ये पूछता है कि किस किस सेल ऑर्गेनेल में होता है, तो क्लोरोप्लास्ट में भी होगा, सॉरी हाँ सही तो बोला, क्लोरोप्लास्ट में होगा, माइटोकॉन्ड्रिया that means organelle के अंदर भी होता है, और प्रोकैरियोट बैक्टीरिया में भी होता है, बट सेवेंटी एस होता है, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में भी सेवेंटी एस होता है। लेकिन यूकैरियोट के बारे में अगर हम बात करें तो एटी एस टाइप होता है, ठीक है, नॉन मेम्ब्रेन बॉन्डेड हो गया, इसी इसको इंजन ऑफ सेल बोलते हैं, प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं, और ऑर्गेनेल है और ऑर्गेनेल के अंदर है तो ऑर्गेनेल विद इन ऑर्गेनेल भी बोलते हैं, क्लियर, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो आप देख लीजिए आपका answer C mitochondria. Next, which of the following are not polymeric, आपके NCERT में डायरेक्ट सवाल दे रखा है, क्या है, एसिड इनसॉल्युबल, उसमें एक्सेप्ट क्या है, लिपिड को पॉलीमेरिक, ठीक है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, न्यूक्लिक एसिड आर पॉलीमेरिक, ठीक है, polymer of nucleotides, protein amino acid का पॉलीमर है, ठीक है, पॉलीसेकेराइड शुगर का सेकेराइड का पॉलीमर है, मोनोसेकेराइड का, lipid are ester of fatty acid and cholesterol, ठीक है, ये आपके NCERT में डायरेक्ट लिखा है। क्या है, molecules in the insoluble fraction, ठीक है, विथ एक्सेप्शन क्या, लिपिड, ठीक, आर पॉलीमेरिक, मतलब लिपिड को पॉलीमेरिक नहीं बोलते हैं। फिर आप जब नेक्स्ट पेज पे राइट साइड पे आते हैं तो लिखा है lipid is strictly, lipid is not strictly considered as macro molecules. Clear? तो देख लीजिए आप, आंसर लिपिड आ गया सी, ठीक। तो ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हम बात करें तो देखो which one of the following statement is correct, ठीक है। तो हॉलो एंजाइम क्या इसके किसको बोलते हैं, एपो एंजाइम प्लस कोएंजाइम, ठीक। तो देखो बाकी है holoenzyme is a conjugated enzyme in which क्या है, एपो एंजाइम वाइल क्या प्रोटीन। अब देखो यहां से और सवाल कि हॉलो एंजाइम के किस पार्ट को हम प्रोटीन पार्ट बोलते हैं, तो apo enzyme. Non protein part कौन होता है, कोफैक्टर, और उसमें भी coenzyme also. Organic compound but their association with apoenzyme is only transition and serve as a cofactor. Clear? तो इसमें सवाल क्या है, एपोएंजाइम प्लस कोएंजाइम, हॉलो एंजाइम हो गया। फिर हॉलो एंजाइम का प्रोटीन पार्ट बताइए, एपोएंजाइम, नॉन प्रोटीन पार्ट बताइए, तो क्या हो गया, कोफैक्टर या कोएंजाइम, ठीक। तो देख लीजिए आंसर ए। नेक्स्ट हम बात करें which of the which of the following option gives the correct sequence of the event during mitosis, ठीक। अब देख लो इसी चीज को हमने इस तरीके से कर दिया, ठीक। तो देखो correct sequence of event during the mitosis would be as क्या है, condensation of DNA so that the chromosome become visible, chromosome दिखेगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाएगा, nuclear membrane disappear begins at the late prophase और transition to the metaphase. Clear? देख देखिए arrangement of chromosome at equator, कहां, इक्वेटोरियल प्लेट मेटाफेज स्टेज में अकर ड्यूरिंग द मेटाफेज, जिसको हम कॉन्ग्रेशन बोलते हैं। तो सवाल ये भी पूछ सकता है कॉन्ग्रेशन किसको बोलते हैं। नेक्स्ट सेंट्रोमियर डिवाइड्स और स्प्लिट, क्यों, क्योंकि इस तरह से फिर वो अलग हो जाएगा और अपोजिट पोल की तरफ चला जाएगा, ठीक है। फॉर्मिंग डॉटर क्रोमोसोम्स, सेग क्या है, सेग्रीगेशन मींस सेपरेट होना। Segregation also occur during the anaphase as a daughter chromosome separate and move towards opposite pole, अभी बताया। और लास्ट में क्या होगा, telophase leading to the formation of two daughter nuclei, ठीक। तो देखिए आपके क्या है, NCERT पेज नंबर यहां से पूछा है, देखिए कंडेंसेशन हो गया, देखिए नेक्स्ट क्या है, कंडेंसेशन, और उसके बाद क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये देखिए। फिर उसके बाद अरेंजमेंट ऑफ अरेंजमेंट ये हो गया। फिर उसके बाद क्या है, सेंट्रोमियर डिवीजन, ये चीज। फिर उसके बाद आप देखिए क्या है, सेग्रीगेशन, ये देखिए segregation of next telophase, clear. तो ये आपका पूरा एक्सप्लेनेशन है, ठीक। तो सवाल इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। यहां पर ये बताने का मतलब हुआ कि कौन से फेज में क्या हो रहा है, ये भी सवाल पूछ सकता है। नेक्स्ट आ जाए हम, आइए, DNA replication in bacteria occur prior to fusion, ये आपके NCERT में नहीं दे रखा है, लेकिन जब पढ़ाते हैं टीचर तो आपको बताते हैं, ठीक है, प्रायर टू द फ्यूजन, ठीक है, फ्यूजन, ठीक है। Prokaryote do not show well marked S phase, ठीक है, क्योंकि यूकैरियोट में अगर आपसे पूछेगा तो आप एस फेज बहुत बार सवाल पूछा है, ध्यान रखिएगा। तो आइए आंसर बी। नेक्स्ट हम बात करें एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स, ये भी आउट ऑफ NCERT है। Anaphase promoting complex is a protein degradation, ठीक है, ऑप्शन आप machinery necessary for proper mitosis of animal cell. If a मतलब ए पी सी मतलब एनाफेज प्रमोटिंग कॉम्प्लेक्स इज, तो देखो anaphase promoting complex is a protein necessary for separation of daughter chromosomes during anaphase, तभी तो अपोजिट पोल की तरफ जाएगा। इफ एनाफेज अगर नहीं हुआ ऐसा तो फिर क्या होगा, सेट ऑफ क्रोमोसोम डबल, ठीक है। If, if defective then chromosome will fail to segregate during anaphase, that means non, non disjunction. इसी की वजह कर तो होता है Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, clear. तो देख लीजिए क्या हो जाएगा, chromosome will not segregate, out of NCERT. आ जाइए, दी ये डायरेक्ट NCERT का लाइन है, the water potential of pure water, मतलब सॉल्यूट नहीं है, सिर्फ क्या है, सॉल्वेंट है, तो मोर क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक, बाई कौन साफ NCERT का लाइन है, ठीक। तो ये तो इसमें क्या समझाना है सीधे। आइए नेक्स्ट हम बात करें, which of the following facilitate opening of stomatal apparatus. Opening मतलब इंडोस्मोसिस होगा, क्या हो जाएगा, गार्ड सेल स्वेल अप होगा और क्या होंगे वो ओपन हो जाएंगे, ठीक। तो ये चीज, और उसमें क्या होता है गार्ड सेल में रेडियली क्या होता है, टेंजेंशियली बोलो ये microfibrils made up of cellulose, ठीक है, तो ये चीज, तो देखिए when turgidity increase within the two guard cells flanks each stomatal apparatus और पोर द थिन आउटर वॉल। तो एक तो सवाल ये है इन थिन आउटर और इनर वॉल कैसा, थिन आउटर, ठीक है, bulge out and force the inner wall into crescent shape. The opening of stomata is also aided due to orientation, ठीक है, orientation, ठीक, of the microfibrils in the cell wall of the guard cell. अब देखो cellulose microfibril are oriented radially rather than longitudinally, make it easier for the stomatal opening. तो आप देखिए लॉन्गिट्यूडनल, तो क्या होगा, radial orientation of cellulose microfibril in the cell wall of the guard cell. Clear? हाँ, तो डिक्रीज टर्जिडिटी में बंद हो जाएगा, इंक्रीज टर्जिडिटी में ओपन होगा व्हेन द गार्ड सेल, वही चीज उल्टा लिख दिया हमने। देखो आपका आंसर भी radial orientation of the cellulose microfibril in the cell wall of the guard cell. Clear? ये चीज ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करें, क्लियर, सेलेक्ट द मिसमैच, ठीक, तो आप देख लो एक्सप्लेनेशन पहले। रोडोस्पाइरिलम इज, देखो हम आपको NCERT पढ़ने का तरीका बता रहे हैं, ठीक है। NCERT is just like two Anmol Ratan, class eleventh one Anmol Ratan, class twelfth one Anmol Ratan. Clear? बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कितने भी नोट्स बना लो, NCERT नहीं पढ़े तो मेरे हिसाब से आप बेकार, ठीक है। NCERT बहुत important. Rhodospirillum is anaerobic free living nitrogen fixation. तो आप क्या बोल दिया, हाँ हाँ देख लो, ठीक है। Mycorrhiza is a symbiotic relationship between the fungi and the root of higher plants. अब ये भी सवाल पूछा हुआ NCERT का लाइन है, पाइनस अपने लाइफ साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाता, ठीक है, या पाइनस सीड जर्मिनेट नहीं कर पाते, ठीक है, without the presence of mycorrhiza, मतलब जरूरी है, ठीक। तो बाकी सब सही है, आप देख लो, ठीक, क्लियर। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, phosphoenol pyruvate is the primary CO2 acceptor in C4 plants, ठीक है। तो C3 में कौन होता है, RUBP, राइबुलोज बीस फॉस्फेट। तो देखिए क्या है, in C4 plant the initial, क्या है, initial fixation of the carbon dioxide और कार्बोक्सिलेशन अकर इन द मेसोफिल। ये भी याद रखिएगा, पूछेगा साइट कहां होता है, mesophyll cell. The chloroplast of the mesophyll cell possesses the enzyme phosphoenol pyruvate carboxylase, जिसको हम पेपकेज भी बोलते हैं शॉर्ट में, for initiation of fixation of the carbon dioxide. The primary acceptor of carbon dioxide is phosphoenol pyruvate. It combines with the carbon dioxide in the presence of phosphoenol pyruvate, जो कि क्या करेगा, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। तो बोलता है फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या है? First stable product in C four cycle या पाथवे, ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो ये चीज था। और सी थ्री में सिट्रिक एसिड होता है। क्लियर? तो ओके, सी थ्री में क्या होता है, छोड़ो, सॉरी, सी थ्री में क्या होता है? सी थ्री में फॉस्फो फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है, या फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बोलेंगे आप। तो ये देख लीजिए क्या है। With reference to the factors affecting the rate of photosynthesis, which of the following statement is not correct? तो देखो क्या है, in C three, in C three plants photosynthesis is decrease at higher temperature due to photorespiration, क्योंकि सी फोर पाथवे प्लांट में क्या होता है, क्रेन्स एनाटॉमी होता है जो हाई टॉलरेंस ऑफ टेम्परेचर को फेवर करता है, लेकिन सी थ्री में ऐसा नहीं होता है। C four plant have high temperature, ठीक है, due to presence of pyruvate phosphate kinase enzyme which is sensitive to the low temperature, ठीक है। तो देखो आप सी थ्री क्या है, plants response to the high temperature with enhanced photosynthesis while C four plant have much low temperature optimum। तो आपका आंसर बी हो गया। साहब NCERT पेज नंबर दे रखा है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं हम। देखो next, which statement is wrong for Krebs cycle, ठीक। तो देखो क्रेब्स साइकिल, तो आप एक्सप्लेनेशन देख लो, ठीक है। Krebs cycle start with the condensation, कहा, लेकिन देखो यहां condensation, Krebs cycle start with condensation of acetyl coenzyme A with oxaloacetic acid to form citric acid, जो कि सिक्स कार्बन का। कंफ्यूजन ये होता है जब हम ये NCERT में डायग्राम देखते हैं तो हमें लगता है कि यहां से, अरे साइकिल का मतलब चक्कर खाना, ठीक है। तो ये हो गया, ये है that means acetyl coenzyme A और कौन, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ये मिला और मिलने के बाद ये जब बना तब तो क्या हो गया, सिट्रिक एसिड। तो ये और ये कंबाइन करके ये कर रहा है, तो ये बात हो गई, ठीक है। तो इसीलिए क्या लिखा है, cycle start with the condensation of acetyl acetyl group with pyruvic acid, नहीं तो क्या होगा, oxalo acetic acid to form citric acid. यहां पर क्या होना चाहिए था, पायरुविक एसिड की जगह ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, तो आपका आंसर सी हो गया। नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है, fruits and leaf drop at early stage can be prevented by कौन, ऑक्सीन होगा। तो देख लीजिए क्या है? ऑक्सिन हेल्प, अब इससे रिलेटेड और क्या क्या सवाल पूछ सकता है। Auxin help to prevent the fruit जो लिखा है उस पर, लेकिन और क्या कर रहा है, but promote abscission of the older mature leaf and fruit. अब देखो एन नेप्थलीन एसिटिक एसिड है जो कि क्या प्रिवेंट करता है, fruit drop in tomato. Two four D prevent fruit drop in citrus, auxin promote flowering in pineapples. ये सब इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखिएगा। ठीक, auxin help in apical dormancy, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करें, ऑक्सिन पार्थेनोकार्पी करता है। पार्थेनोकार्पी आपको पता है क्या है, पार्थेनोकार्पी फॉर्मेशन ऑफ फ्रूट्स, ठीक है, without fertilization. Two four six, two, sorry, two four D widely use to kill क्या है, dicotyledonous weed, does not affect mono. तो आपसे पूछ सकता है मोनोकॉट को अफेक्ट करेगा, सिर्फ, सिर्फ डाइकॉट को अफेक्ट करेगा, बोथ मोनोकॉट डाइकॉट को करेगा, तो ये ध्यान रखना है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो देखो क्या है, which cells of crypts of Lieberkuhn secrete antibacterial lysosome, this is also out of NCERT। ठीक, तो देखो अब यहां पर आप देख लो जो ऑप्शन है पूरा एक्सप्लेन कर रहे हैं, यहां से पूछा जा सकता है आपके NCERT की लाइन है। कुफर सेल्स क्या है, फेगोसाइटिक सेल्स ऑफ लीवर। ठीक, जाइमोजेन सेल ये दे रखा है, क्या करता है, इनएक्टिव एंजाइम सिक्रेट करता है, पेप्स, पेप्सिनोजेन। और देखो हाँ पेनेथ, ये और भी पहले सवाल 18 19 में पूछा हुआ। पेनेथ सेल क्या है, म्यूकोजा प्रेजेंट इन बिटवीन क्या है, सेल बे, base, base of villi of small intestine, जिसको क्रिप्ट्स ऑफ लेबरकुहन। ठीक, तो दो होता है, पेनेथ सेल भी और आर्जेंटाफिन। ये क्या सिक्रीट करता है, एंटीबैक्टीरियल लाइसोसोम, और ये क्या सिक्रीट करता है, हार्मोन सिक्रीट करता है। क्लियर, तो ये ध्यान रखिएगा। तो पेनेथ सेल इसका आंसर चला जाएगा। क्लियर, आइए नेक्स्ट बात करें। ठीक है, which of the following option best represent the enzyme composition of pancreatic juice. ठीक है, तो देखो क्या है, रेनिन और पेप्सिन कहां, गैस्ट्रिक जूस। ठीक, और माल्टेज कहां है, इंटेस्टाइन। तो अब ये चीज देखिए, तो आपको क्या कह रहा है, पैनक्रिएटिक जूस आपसे कह रहा है। तो देखो ये और ये, ये, ठीक, तो देखो यहाँ पर लाइपेज दिस एंड दिस, तो आंसर सी। क्लियर, देखो दे रखा है साफ आपके NCERT पेज नंबर दे रखा है। अब देखो ये जो है ये भी मेरे बच्चों NCERT में है, सिर्फ लैंग्वेज बदला है, फिर भी हमने आउट ऑफ NCERT लिख दिया। आपको ये भी नहीं बताया कि NCERT से है। देखो कोई हम एकदम 100% करेक्ट आपको बता रहे हैं। देखो यहां पर क्या है, आपसे पूछ रहा है a baby boy aged 2 year, मतलब मिल्क टीथ के बारे में बोल रहा है, इज क्या admitted to play school and pass through a dental checkup. The dentist observed that the boy had 20 teeth. Clear? तो मतलब क्या इसमें नहीं है? तो ये देखिए total number of teeth child में 20, प्रीमोलर एब्सेंट होगा, ठीक। डेंटल फॉर्मूला 2102, तो आपको पता है ना डेंटल क्या होगा, incisor upon incisor, canine upon canine, premolar upon premolar और मोलर अपॉन मोलर। क्लियर? तो ये है 2102, 2102, दैट मीन्स क्या है लिखा हुआ था, देखो ये लाइन को हम उठा के ऐसे दिखा दें, ये एब्सेंट है। क्लियर? तो बस आप आंसर देख लो क्या है, प्रीमोलर नहीं होगा। ठीक, आ जाइए, क्लियर है ना? चलिए एक मिनट, हाँ अब सवाल मान लो इसी क्वेश्चन में दे देता third molar, canine, premolar, third molar, यहां पर डी पर दे देता बी और सी, तो आपको टिक लगाना पड़ता प्री क्या बी एंड सी, मतलब डी ऑप्शन। क्यों? क्योंकि मोलर जो होते हैं 3, थर्ड मोलर नहीं आता, ठीक है, एडल्ट में आता है आफ्टर 17। आइए next, lungs are made up of air filled sac the alveoli, they do not collapse even after forceful expiration because of residual volume. तो देखिए क्या है, बाकी सारा दे रखा है, उसका हमने वॉल्यूम आपको डेफिनेशन और उनका कैपेसिटी आपको बता दिया है, ठीक। तो देखो volume of air remain in lungs even after forceful expiration which prevent क्या है, collapsing of the alveoli even after forceful expiration. तो देखो ये चीज क्लियर, तो आपका आंसर देख लो क्लियर। अब आज चलते हैं हम नेक्स्ट पे, क्या है, adult human RBC are enucleated, मतलब न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। Which of the following statement is are most appropriate explanation for. तो यहां पर देखो ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ क्या है, इरिथ्रोपोइसिस, ठीक है, आरबीसी फॉर्मेशन क्या होता है, जैसे मैं क्या स्टेज आता है तो वहां पर इन द प्रेजेंस ऑफ क्या है, vitamin B twelve and folic acid क्या होते हैं, सारे सेल ऑर्गेनेल चले जाते हैं, ठीक है। और आयरन की वजह कर क्या होता है, हेमोग्लोबिन बनता है। तो वो जो सेल और वो आरबीसी के अंदर सारे सेल ऑर्गेनेल जो जा रहे हैं, ठीक है, मेज-, मेजर सेल ऑर्गेनेल किस लिए, to create the free space to accumulate more and more respiratory pigment that is haemoglobin, ठीक है। And haemoglobin is, is respiratory pigment, मतलब transport of carbon dioxide and oxygen, oxygen, ठीक। तो देख लीजिए आप क्या है। तो फिर क्या होगा, they do not need reproduction, नहीं, ठीक है, दे आर सोमेटिक सेल, ठीक है, दे डू नॉट रिप्रोडक्शन, सही, दे आर मोस्ट अप्रोप्रिएट पूछा है, दे डू नॉट मेटाबोलाइज, ठीक है, ऑल नेसेस क्या है, all their internal space are available for, तो आंसर मोर अप्रोप्रिएट ये हो जाएगा, देख लीजिए, क्लियर। तो ये चीज। अब सवाल देखो, आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं तो वो कैसे रिस्पायर करेगा, एनएरोबिक, एरोबिकली, दैट मीन्स वहां पर क्या होगा, ग्लाइकोलाइसिस ही होगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। तो ये चीज। नेक्स्ट क्या है, frog's heart which takes out of the body to beat for some times. अब फ्रॉग की जगह लग, लिख दे क्या, वर्टिब्रेट्स में से कोई से भी ले ले, तो उनका हार्ट मायोजेनिक होता है। क्या होता है, मायोजेनिक, और उसमें क्या नोडल टिश्यू होता है जो सेल्फ एक्साइटेड, एक्साइटरी होता है, ठीक है। तो क्या है, अगर बॉडी से निकाल दें तो भी कुछ देर तक वो बीट करता है, क्लियर। तो देखिए क्या है, फ्रॉक्स और the vertebrate have myogenic heart, मतलब muscle, cardiac muscle, self contractile tissue और, और आर एक्स, ऑटो एक्साइटेबल बाय स्पेशलाइज्ड। तो ये भी सवाल पूछा है नोडल टिश्यू के बारे में, ध्यान रखिएगा, because of this condition it will keep on working outside the body for some time, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो देख लीजिए आपका क्या हो गया, सी एंड डी, क्लियर। हाँ आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है। तो हेपेटिक पोर्टल वेन, ठीक है, एक होता है रेनल पोर्टल वेन, दूसरा हेपेटिक पोर्टल, तीसरा हाइपोफाइजियल होता है जहां पर हाइपोथैलेमस से रिलेटेड है। तो यहां पर क्या कह रहा है, drain into the liver from, ठीक है, कहां, इंटेस्टाइन। क्या देखो, अ यूनिक वैस्कुलर का NCERT का लाइन है, कुछ अलग नहीं लिख रहे हैं। A unique vascular connection exist between the digestive tract and liver called hepatic portal. Hepatic portal vein carry blood from the intestine to the liver before it drain into the intestine. ठीक है, समझ में आ रहा है ये चीज, तो देखो, ठीक, क्लियर। आइए नेक्स्ट हम बात करें which of the following statement is correct. ठीक है, तो अगर आप बात करें लूप ऑफ हेनले, ठीक, तो ये क्या हो गया, descending limbs of Henle's loop, और ये हो गया ascending limbs of Henle's loop. तो यहां पर ये इम, ये permeable to water and impermeable to salt, and this is permeable to salt and impermeable to water. तो देखो क्या है, डिसेंडिंग लिम्स क्या है, वाटर के लिए परमिएबल, मतलब वाटर बाहर निकल रहा बट इम्परमिएबल टू इलेक्ट्रोलाइट। अब इसी तरह ये उल्टा है, तो देख लीजिए आप आंसर क्लियर, साफ NCERT का लाइन है। तो एक तो ये है ना, दूसरा भी पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट हम बात करें, a decrease in the blood pressure और क्या है, volume will not cause the release of. तो ये जो रास है रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन मैकेनिज्म, उसी में NCERT राइट साइड के ला, सेक, ला, सेकंड लास्ट पैराग्राफ का लास्ट लाइन देखो क्या है, a decrease in the blood pressure volume stimulate क्या है, release of renin, aldosterone, ADH, antidiuretic hormone that is also called vasopressin, while increase in the blood pressure और volume stimulate release of atrial natriuretic factor. ये इंपॉर्टेंट देख लीजिए क्या है, why which cause क्या है, वेसोडाइलेशन, ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाएगा, प्रेशर अब कम हो जाएगा, and also inhibit the RAAS, ठीक है, mechanism that decrease the blood volume and pressure. अब देखो that means negative, अब एक सवाल ये पूछेगा which of the following give negative feedback to RAAS, ठीक है, तो एट्रियल नेरियूरेटिक फैक्टर, क्लियर। तो देख लीजिए आप क्या हो गया, एट्रियल नेरियूरेटिक फैक्टर, आपके NCERT का लाइन है, ठीक, आप ये देख लीजिए। डिक्रीज ब्लड प्रेशर होगा और वॉल्यूम तो किसको स्टिमुलेट करेगा, रेनिन को, एल्डोस्टेरोन और एडीएच, ठीक। वह इंक्रीज होगा, ठीक है, तो क्या एट्रियल नेरियूरेटिक, क्योंकि बैलेंस करना है कंडीशन को, ठीक है, होम्योस्टेसिस मेंटेन करने के लिए। नेक्स्ट हम बात करें, अब देखो फालतू का इतना दे रखा है, ठीक है, एक्स और वाई करके बेवकूफ बना रहा है। देखिए एक्स और क्या है, ह्यूमन बॉडी में एक्स पेयर रिब्स हैं तो बारह हो गया, ठीक है, कहां कहां बारह दिख रहा है, इधर इधर, ठीक है। अब क्या है, वाई आर ट्रू, तो फर्स्ट सेवन जो होते हैं ट्रू होते हैं, तो देखो कहां कहां है, बस एक ही जगह, तो बस हो गया, देख लो क्या हो गया, वही सब हमने ब-, बता दिया जो NCERT का लाइन दे रखा है। अब देख लीजिए डी आंसर, कुछ नहीं करना था, सीधे आराम से। देखो क्या होता है कि जब आप एग्जाम में बैठे होते हैं तो क्या है, एग्जाम फीवर, एड्रेनलिन बहुत तेज सीक्रेट होता है, फिर क्या होता है इतने सारे आपको लैंग्वेज दिखते हैं, घबरा जाते हैं, नहीं, आराम से पढ़ने के लिए होता है। आइए next, the joint, the pivoted joint between the atlas and axis is a type of, तो देखो आपके NCERT में दे रखा है, ठीक है।
बात करें तो बाकी हमने सबको एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक। तो देखो synovial joint are characterized by the presence of fluid filled synovial cavity between them, articulate कर रहा है ये सारी चीजें, ठीक है। लोकेशन और एग्जाम्पल्स आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखो आ गया pivoted joint between atlas and axis, किसका? साइनोवियल, ठीक, क्लियर। तो ये NCERT का लाइन है, मैं कहीं और से लेकर नहीं आ रहा हूं, NCERT का जो लाइन है वही बताया। आइए नेक्स्ट क्या है, myelin sheath is produced by, देखो क्या, ऑलिगोडेंड्रोसाइट और श्वान सेल, लेकिन कौन कहां करता है ये चीज है। Oligodendrocytes are neuroglial cells which produce क्या है, माइलिन शीथ, लेकिन कहां, सेंट्रल नर्वस सिस्टम मतलब सीएनएस, और सीएनएस का मतलब brain and spinal cord, clear. अब देखो क्या देख रहा है, श्वान सेल अब यहां दिख रहा है, Schwann cell myelin sheath secrete कर रहा है, लेकिन कहां, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। तो मतलब क्या यहां पर कौन आ जाएगा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, सोमेटिक नर्वस सिस्टम और ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट आंसर देख लीजिए डी, ठीक है ना, बताया आपको। नेक्स्ट हम बात करें receptor site for the neurotransmitter are present in. अब इससे रिलेटेड सवाल ये पूछता है कि देखो साइनेप्स आपने देखा, ठीक है, तो क्या होगा, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन और पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, बीच में क्या होता है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट, गड्ढा। तो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में साइनेप्टिक वेसिकल्स होता है, देखो साइनेप्टिक वेसिकल्स जिसके अंदर न्यूरोट्रांसमीटर होता है, ये क्या होगा, एक्शन पोटेंशियल डेवलप्ड होगा, इसको एक्साइट कर देगा, फिर कहाँ प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में डिफ्यूज कर देता है, उसके बाद एक्सोसाइटोसिस हो जाता है, फिर न्यूरोट्रांसमीटर साइनेप्टिक क्लेफ्ट में रिलीज हो जाता है, फिर उसके बाद अब देखो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे क्या होता है, रिसेप्टर होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, केमोरिसेप्टर लिखा होता है, ठीक है, और वो सिग्नल रिसीव करता है, फिर से उसको इलेक्ट्रिकल, तो यहां पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल, यहां पर केमिकल सिग्नल, फिर अगेन इलेक्ट्रिकल सिग्नल। तो इससे रिलेटेड सवाल, unidirectional movement of impulse in neuron, ठीक। दूसरा सवाल वाई, ऐसा क्यों, तो प्री साइनेप्टिक में synaptic vesicles containing neurotransmitter, post में क्या होता है, केमोरिसेप्टर, क्लियर। तो ये चीज तो देख लीजिए।
सी। नेक्स्ट हम आ जाए, good vision depends on adequate intake of carotene rich food, select the best option for the, तो आपको भी पता है कैरेट, गाजर, जिसमें कैरेटिनिन, ठीक है, और प्रिकर्सर ऑफ विटामिन ए जो कि रेटिनॉल होता है, और वो ऑक्सीडाइज होकर के रेटिनल कंपोनेंट, ध्यान दीजिएगा कंपोनेंट ऑफ क्या, रोडोप्सिन, ठीक। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, देखिए carotene is a source of retinal, तो फिर विटामिन ए रेटिनॉल, इसीलिए कैरेटिनिन, इसको क्या बोलते हैं, डायरेक्ट सवाल पूछता है, प्रीकर्सर ऑफ विटामिन ए। फिर पूछता है richest source of vitamin A, papaya, papaya and carrot, याद रखिएगा, ठीक। बाकी चीजें दे रखा है, और derivative vitamin A light dependent, तो देखिए आ जाइए, ठीक है, आपका आंसर ए हो गया, क्लियर। मतलब विटामिन ए डेरिवेटिव बता दिया मैंने, चेक कर लो, पढ़ लेना, क्लियर। तो ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ है। नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है, अ टेम्परेरी इंडोक्राइन ग्लैंड जिस is also called recurrent endocrine gland, ध्यान रखिएगा क्या बोलेंगे इसको, रिकरेंट एंडोक्राइन ग्लैंड या पार्ट जो भी बोल दो, सेल, ठीक है, मतलब बार बार बनता है, ठीक है, तो कॉर्पस ल्यूटियम, ठीक, देख लीजिए आप डायरेक्ट आ जाइए। Next, hyper secretion of the growth hormone in adult does not cause further increase in height, ठीक है, बिकॉज, तो देखो ये आपके NCERT में लाइन नहीं दे रखा है, लेकिन क्या है, बोन का डेवलपमेंट, ठीक है, तो देखिए क्या लिखा है, epiphyseal plate is responsible for the growth. अब क्या है, क्या दे रखा है, hyper secretion of the bone adult में बोल रहा है, तो फिर ग्रोथ क्यों नहीं होता है, ठीक है, तो epiphyseal plate is responsible for the growth of bone which close after adolescence, ठीक है, so hyper secretion of the growth hormone क्या होगा, हाइट नहीं बढ़ाएगा, ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा, a epiphyseal plate close after adolescence, clear. आइए नेक्स्ट, ठीक है, functional megaspore in and angiosperm developed into, एम्ब्रियो सेक, किसमें? एम्ब्रियो सेक। क्लियर है? तो ये देखिए अब यहां देखो लिखा हुआ है, अब ये से पूछा जा चुका है कि एंजियोस्पर्म का एम्ब्रियो सेक कितने सेल कितने न्यूक्लियस का होता है, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएटेड। याद रखिएगा ये भी एक सवाल है। अब दूसरा पूछ देता है कैप्सेला का क्या होगा, तो कैप्सेला को टिपिकल एंजियोस्पर्म बोलते हैं। क्लियर? तो इससे रिलेटेड आप देख लें, आपका आंसर हो गया बी। अब इसी को यहां पर यह भी पूछेगा, ये जो बना है वो वन मियोसिस प्लस थ्री माइटोसिस, ये भी याद रखिएगा, ये भी सवाल पूछता है। मतलब जो फंक्शनल मेगा स्पोर से जो बन रहा है, ठीक है, मतलब sorry mega spore mother cell से जो बन रहा है, तो एक मियोसिस होगा और तीन माइटोसिस। लेकिन फंक्शनल मेगा स्पोर से बोल देगा तो सिर्फ आप क्या बोलिएगा, तीन माइटोसिस। तो देख लो आपके NCERT का है ये चीज हो गया, ठीक। तो ये क्या है, mega spore mother cell, M M C, M M C का मतलब MEDICO MENTOR CLASSES भी होता है, लेकिन यहां पर नहीं, ठीक। तो ये देखिए मियोसिस फर्स्ट मतलब मियोसिस सेकंड, फर्स्ट और सेकंड मिलाकर के पूरा मियोसिस बोलते हैं। तो ये हो गया यहां से यहां तक मियोसिस। अब देखो अब आगे लिखा है मतलब माइटोसिस एक, माइटोसिस दो और ये माइटोसिस तीन, ठीक है। तो ये चीज बन गया, क्लियर। अब यहां से ये सारी चीजें दे रखी हैं। अब एक चीज देखो कितना सेल, ये एंटीपोडल तीन हो गया, सेंट्रल सेल एक हो गया, एक सेल एक हो गया, सिनर्जिड दो हो गया। तो देखो तीन चार और पांच और दो सात। अब देखो न्यूक्लियस तीन और ये न्यूक्लियस दो हो गया, पांच छह और दो आठ, ठीक। अब देखो एक चीज और, ये फिलीफॉर्म एपेरेटस, पहली बात क्या है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है, that guide the entry of pollen tube into one of the synergid. Clear, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट। आइए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, flowers which have a single ovule in the ovary and packed into inflorescence usually pollinated by wind. देखिए क्या है, विंड पॉलिनेशन और anemophily is a favoured by the flower, देखिए दे रखा है, ठीक। अब इससे रिलेटेड ये पूछ सकता है कि इसमें कॉमन है, ग्रासेस में, ठीक। तो ये चीज देखो आपका आंसर, ठीक, बी। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें अब क्या है, attractant and reward are given, NCERT का लाइन है किसमें, आपको क्या है जो इंसेक्ट से पॉलिनेट होंगे, ठीक। तो क्या दे रखा है, एंटेमोफिली, पॉली इंसेक्ट और फ्लावर क्या करेगा, 80, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाली बात, तो याद रखिएगा आपके NCERT में दे रखा मेजोरिटी 80% कौन कंट्रीब्यूट करता है, बी। अब देखिए नेक्टर और ये होगा तो आंसर क्या हो जाएंगे, देख लो ए एंटेमोफिली, क्लियर। आ जाइए। और dioecious flower flowering plant prevent dioecious कहने का मतलब अलग अलग प्लांट पे मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर, ठीक। तो क्या होगा देखो, व्हेन कहा व्हेन यूनिसेक्सुअल, डाइशियस को यूनिसेक्सुअल ही बोले, ठीक है, male and female flower present on different plants, तो क्या जिसको हम डाइशियस बोल रहे हैं, एग्जांपल आपके NCERT में दे रखा है, याद रखिएगा। तो प्रिवेंट क्या, दोनों ऑटोगेमी एंड जिटेनोगेमी दोनों को प्रिवेंट करेगा, लेकिन मोनोइशियस किसको प्रिवेंट करेगा, ऑटोगेमी को, बट नॉट क्या, बट नॉट जिटेनोगेमी, क्लियर है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट बात है, आपके NCERT का लाइन है, ठीक है, व्हेन बोथ, ठीक। तो देखो तो ये सवाल पूछ लिया तो दूसरा ये भी तो पूछ सकता है, क्लियर, एग्जाम्पल याद रखिएगा। अब यहां से और देखो क्या होगा जिटेनोगेमी के बारे में, देखो जेनेटिकली सिमिलर टू ऑटोगेमी, ठीक है, ये चीज है तो क्या एलोगेमी मतलब क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है, लेकिन एक ही प्लांट का फ्लावर है, ठीक, flowers. Xenogamy genetically and physiologically दोनों डिफरेंट है, तो देखो डिफरेंट इंपॉर्टेंट, ये चीज याद रखना। एक ऑप्शन क्या है, क्लिस्टोगेमी, मतलब फ्लावर बंद रहता है तो हमेशा क्या होगा, सेल्फ पॉलिनेशन, क्लियर। तो देख लीजिए आप आंसर सी ए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें डबल फर्टिलाइजेशन, अरे सीधे एंजियोस्पर्म कुछ नहीं करना है, देख लो, क्लियर। आ जाइए नेक्स्ट बात करें, ठीक है, the morphological nature of edible part of coconut endosperm, क्या इंडोस्पर्म, सीधे सीधे ये आपके NCERT में दे रखा है, सवाल पूछेगा, ठीक। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, capacitation occur in female genital tract, ठीक। तो देख लो क्या लिखा है, the phenomenon of sperm activation by which the sperm develops the ability to fertile ova in mammals, जिसको कैपेसिटेशन बोलते हैं। तो ये देखिए क्या होता है, ये जो ये है, ये साइड जो रिसेप्टर को ब्लॉक करके रखता है वो हटता है, ठीक है। तो ये फीमेल जेनाइटल ट्रैक याद रखिएगा। नेक्स्ट आ जाइए, क्या बात करें, जीएनआरएच क्या है, क्या है जीएनआरएच बात करें तो गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन जो हाइपोथैलेमस से सिक्रेट करता है, ठीक है, indeed in a needed in reproduction act on, ठीक, तो एंटीरियर पिट्यूटरी पर करेगा जहां से एफएसएच और एलएच को सिक्रीट करेगा। ये पूरा NCERT का लाइन है जो एक्सप्लेन किया गया है, आप देख लीजिएगा। तो आंसर आप देख लीजिए एफएसएच एंड एलएच। मेल में एफएसएच एलएच को हम आईसीएसएच बोलते हैं, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक। आइए next, function of copper ion in copper releasing I intrauterine device is, क्या है, हाँ क्या है, दे क्या होता है, they suppress the sperm motility and fertilizing capacity. Copper ion interfere with the sperm movement and hence suppress the sperm motility, मतलब आंसर डी, ठीक। आइए डायरेक्ट NCERT का लाइन आइए। तो ये देखो अब यहां पर जो है मैच द फॉलोइंग है, तो देखो क्या है, गोन, यहाँ गोनोरिया जो है किससे होगा, निजेरिया गोनोरियाई से, और सिफिलिस किससे होगा, ट्रेपोनेमा पैलिडम। तो आप देखो आपके गोनोरिया, तो हम देखें फर्स्ट का सेकंड कहां पे है, तो देखो एक ही जगह पे है, क्लियर। और बाकी देखिए थर्ड आ गया, ठीक। अब एड्स बात करें, एच आई एड्स, हाँ सही है, और व्हाट्स, तो आंसर हो जाएगा देख लो क्या, डी, क्लियर। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें, in case of the couple which couple where the male is having very low sperm count, the which technique will be suitable for fertilization, तो क्या होगा, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। तो देखो क्या है, इनफर्टिलिटी, ये आपका एक्सप्लेनेशन है, आप देख लीजिए। आंसर क्या होगा, आर्टिफिशियल, डायरेक्ट आपके NCERT से लाइन पूछा हुआ है। आइए नेक्स्ट पे हम आते हैं, ठीक है। विच ऑफ द फॉलोइंग, देखो which one of the following, direct Mendel साहब ने कब से कब किया था, ठीक है। तो अब तो यहां पर अब जो अगला सवाल पूछेगा कितने साल के लिए, तो सेवन ईयर, 1856 से 1863, तो आंसर क्या हो गया, डी, क्लियर, डायरेक्ट। आ जाइए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, कौन सा मेंडल साहब ने पी प्लांट पे कैरेक्टर नहीं लिया था, तो आंसर हो जाएगा ए। देखो ये सब लिया था, मतलब ये लिया, ये लिया, ये लिया, ये नहीं लिया, आंसर देखो क्या हो जाएगा, ए, क्लियर, इसमें कुछ नहीं करना है, आ जाइए, ठीक है। हाँ, द जेनोटाइप ऑफ हस्बैंड, देखो हस्बैंड का क्या है, आई आई बी, और वाइफ का क्या है, आई ए स्मॉल आई। अब आपसे पूछ रहा है चाइल्ड में, तो देखो अब हम बना दें, मतलब फेनोटाइप तीन हो गया। अब जेनोटाइप एक दो तीन चार, तो देखो फिर चार जेनोटाइप कितने हो गए, फोर, ठीक, और फेनोटाइप थ्री, तो आंसर आपका देखिए क्या हो गया, बी। समझ में आ रहा है, यहां देख लो, क्लियर। ये नेक्स्ट हम बात करें क्या है, thalassemia and sickle cell anaemia. ये देखो पुराने NCERT में नहीं दे रखा, नए NCERT में दे रखा है, ध्यान रखिएगा। तो थैलेसेमिया क्वांटिटेटिव है और सिकल सेल अनेमिया क्वालिटेटिव है, ठीक। तो देखो ये लाइन आपको दे रखा है, और कहां गया, तो आंसर देखिए क्या है, बी, ठीक। नेक्स्ट तो क्या हो गया, thalassemia is due to less synthesis of globulin molecules. Next हम आ गए, a disease caused by autosomal primary, ठीक है, नॉन डिसजंक्शन। तो ये जो है, एक तो देखो ये सब, ये और ये, ये किसका क्या है, पॉइंट म्यूटेशन, क्या बोलेंगे इसको, पॉइंट म्यूटेशन, बाकी सब नॉन डिसजंक्शन। तो देखो ये आपको ये और ये ए एंड बी क्या है, और allo, allosomal primary non disjunction, तो आपका आंसर डी हो जाएगा। बाकी एक्सप्लेनेशन यहां पर है, ये देख लीजिए, आंसर क्या हो गया, डी। तो देखो यहां से जो पूछा जा सकता है, ये trisomy of twenty third chromosome extra X chromosome male में हो जाता है, इसमें monosomy of twenty third chromosome, loss of one X chromosome, sickle cell anaemia point mutation है, बीटा चेन ऑफ सिक्स पोजीशन पे क्या होता है, ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन आ जाता है, मतलब जी ए जी की जगह जी यू जी, ठीक है। Down syndrome trisomy of twenty third chromosome, sorry twenty first chromosome. आइए, the final proof of DNA कौन है, हर्षे एंड चेशे। तो बाकी हमने लिख दिया आपको, ठीक है। तो आंसर देख लीजिए आप ए। नेक्स्ट, ये एक्सप्लेनेशन है जहां जहां पे आपके NCERT में दे रखा था ये, तो इससे रिलेटेड भी सवाल पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है, क्या है, during DNA replication Okazaki fragment are used to इनलॉक्ड, क्या है, देखिए आप <clears throat> ये क्या है, डिसकंटिन्यूअस जो होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है, ओकाजाकी, ठीक है, उसी डिसकंटिन्यूअस। और ये तो देखो क्या है, टू स्ट्रैंड दे रखा है, two D, two DNA polymerase molecules work in this दे रखा है, न्यू डीएनए ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स और होगा। तो ये क्या है, लैगिंग, डिसकंटिन्यूअस, लैगिंग और ये कंटिन्यूअस हो जाएगा लीडिंग, इसको बोलेंगे और इसको स्ट्रैंड। तो देखिए आप क्या है, C lagging strand away from the क्या है, रेप्लिकेशन फॉर्क। क्लियर। तो ये चीज सीधे आपके NCERT से पूछा हुआ है। आइए नेक्स्ट हम बात करें। अब देखिए ये spliceosome are not found in कहाँ, बैक्टीरिया, यूकैरियोट का कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक। तो आपसे पूछ सकता है क्या होता है स्प्लाइसोसोम, स्प्लिट जीन जहां पे होता है, जहां पर इंट्रोन के साथ साथ एक जोन भी होता है, ठीक है, वहां पर। तो आपके NCERT में देखो ये था, ये चीज लेबल नहीं किया था, हमने यहाँ पे लेबल कर दिया, that means S N R N A plus protein. Clear, ये चीज तो ध्यान रखिएगा। कहाँ, ये देखो साफ लिखा हुआ है, यूकैरियोट्स में है, तो फिर प्रोकैरियोट में नहीं होगा। आ जाइए अब ये देखो, अच्छा सवाल, इफ क्या है, देखो टोटल 999 बेसिस, क्लियर। अब यहां से आगे बढ़ो, ठीक, तो 3 बेसिस 1 कोडोन, कोड 1 अमाइनो एसिड, ठीक है, तो टोटल अमाइनो एसिड्स कितने हो जाएंगे, 999 अपॉन 3 कर दो तो कितना हो गया, 333 नॉर्मली। अब देखो क्या कह रहा है, साफ लिखा हुआ था। अब बेसिस एट क्या हो गया, and the bases at one hundred nine hundred one deleted such that the length of DNA become इतना हो गया, how many codons will be altered. तो देखो, तो इसका मतलब ये, सॉरी, देखो इसका मतलब ये जो चला आ रहा था यहां तक तो सही है, अब क्या था, डिलीट कर दिया गया, ठीक। तो अब यहां से क्या है, कहां तक, ये यहां तक, तो, तो फिर ये अभी बताएंगे। तो ये कहां से अब डिलीट कर दिया तो अब बचा आगे चल रहा है, ठीक है, चलो छोड़ दो। तो यहां पर देखो बचा आपके पास क्या, इतना, ठीक, और डिवाइड बाई थ्री कीजिएगा तो फिर क्या हो जाएगा, यहां पर 300 अमाइनो एसिड एज सच रहेंगे, ठीक। तो अब देखो यहां से कि आपके पास था 999, क्लियर। अब कहां से चेंज हो गया था, ये तो सेम था, तो बदला कहां से, 99 से, क्लियर, समझ में आ रहा है। ये पूरा का पूरा चेंज हो गया सीक्वेंस, ठीक। तो अब तो आपसे पूछ रहा है कि कोडोन, ये तो क्या है, बेसेस हैं, और आपको पता है यहां पर अभी बताया, ठीक, तीन बेसेस एक कोडोन को करता है, तो डिवाइड बाई क्या कर दीजिएगा, थ्री, ठीक। तो फिर कितना, थर्टी थ्री कोडोन्स अल्टर हो जाएंगे, क्लियर, कितने, थर्टी थ्री। तो ये चीज क्लियर, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, तो देख लो, देखो क्या नहीं क्लियर, ध्यान पूरा देख लो आप अच्छे से। चलिए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, which of the following RNA should be most abundant in animal, ठीक है। तो क्या है, लार्जेस्ट आरएनए, ठीक है, सिंगल स्टैंडर्ड हो गया, ठीक है। अब क्या बात करें हम, स्मॉलेस्ट हो गया, ठीक, और ये शॉर्ट लिव्ड हो गया, ये भी सवाल पूछ सकता है, ठीक है। इसको हम क्या एडाप्टर भी बोलते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस। तो देखो क्या हो गया आपका आंसर, एमआरएनए, ठीक है। क्या हो जाएंगे, mRNA, mostly single stranded synthesis nucleic acid, ठीक है, नेसेसरी। तो याद रखिएगा ये क्या होता है, मोस्ट अबंडेंट आरएनए, ठीक, क्लियर। ये तो आपसे बाकी और क्या सवाल पूछ सकता है ये, तो ये आपके NCERT से बाहर है। नेक्स्ट देखिए क्या है, association of histone protein H one, ठीक है, जिसको हम लिंकर और मार्कर भी जो बोलते हैं, कंडेंसेशन, ये भी आउट ऑफ NCERT है, ठीक। तो देखो ये चीज हिस्टोन, ये सारे के सारे क्या होते हैं, डायामर, तो टोटल चार है, तो फिर ऑक्टामर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब इसके साथ एच वन, इसको हम लिंकर भी बोलते हैं और मार्कर भी बोलते हैं डीएनए, ठीक। तो ये न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर है। क्या है, एसोसिएशन ऑफ, क्या हो, कंप्लीट फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियोसोम, ठीक है, कंडेंसेशन फॉर्म कर रहा है, that means answer DNA is condensed into a chromatin fibres, ऐसे थ्रेड कैसा हो जाएगा, बीट्स ऑन स्ट्रिंग। आ जाइए next, artificial selection to obtain cow yield higher milk output represent, तो फिर ये सेलेक्ट कर रहा है तो इसमें क्या हो जाएगा, स्टेब, स्टेबलाइजिंग फॉल, स्टेबलाइजिंग, देखो पहले तो ये आप देख लो क्या है, स्टेबलाइजिंग क्या है, shows artificial selection to obtain cow yield, ठीक है, वन डायरेक्शन, ठीक। तो ये चीज, तो ऑप्शन आप देखिए directional as it push the pushes the mean of the देख, तो देखो क्या हो जाएगा, directional as it push the means of the character in one direction. क्यों? क्योंकि क्या है, हाई कर रहा है, ऐसा नहीं कि कम हो रहा है, कंटिन्यूअसली, मतलब क्या है, प्रोडक्शन बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज है, ध्यान रखिएगा आपके NCERT इवोल्यूशन का। आइए नेक्स्ट, द ट्रांसप्लांटेशन टिश्यूज, तो क्या हो जाएगा, सेल मेडिएटेड, सीधे सवाल है आपके NCERT में, ठीक है, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी में जो सेल्फ और नॉन सेल्फ में रिकॉग्नाइज करता है, क्लियर। आइए नेक्स्ट हम बात करें माल्ट 50%, माल्ट क्या है, MALT mucoid associated lymphoid tissue, ठीक। तो देखिए दे रखा है एसोसिएटेड 50% मोर देन, तो देखिए आंसर डी 50। नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है, homozygous pure line in cattle can be obtained by mating between, नहीं सेम, देखिए आप explanation, breeding result in the increase of homozygosity, ठीक, आ, हो जाएगा इनब्रीडिंग, प्योर लाइन हो गया, also help in therefore fertility, ये बात इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्या रिड्यूस क्या फर्टिलिटी एंड दिस, ठीक। तो क्या होगा, मेटिंग ऑफ अनरिलेटेड नहीं, मेटिंग ऑफ डिफरेंट नहीं, मेटिंग ऑफ द सेम ब्रीड, ठीक। तो देखिए क्या होगा, mating of the related individual of same breed, direct NCERT. आइए नेक्स्ट हम बात करें, ठीक है। Which of the following is sewage treatment removes solid, तो क्या हो गया, प्राइमरी ट्रीटमेंट, ठीक है। तो ये सारी चीजें दे रखा है, देखिए सीधे फिल्ट्रेशन एंड सेडिमेंटेशन, क्लियर। तो प्राइमरी आपके NCERT में दे रखा है और एक्सप्लेनेशन है, ये चीज़ आपसे सवाल पूछा जा सकता है। सेकेंडरी को हम बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी बोलते हैं, जहाँ पर बैक्टीरियल फंक्शन होता है, क्लियर, और जो कि बीओडी को कम करने के लिए, ठीक। आइए नेक्स्ट वही चीज़ है, आ जाइए। Which of the following is correctly match for the product of them, methanogen गलत, पेनिसिलिन गलत, ठीक है, हाँ तो सी आंसर सही है, बाकी एक्सप्लेनेशन यहाँ दे रखा है। आंसर क्या होगा, देखिए सी, ठीक है। तो मिथेनोजेन क्या है, मीथेन प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, और सैकेरोमाइसिस सर्विसिया बेकर और बेवरेज है, इथेनॉल एसिटिक, ये एसिटोबैक्टर एसिटाइल क्या है, एसिटिक एसिड करता है, ठीक। आ जाइए next, D, the DNA fragment separated on an agarose gel can be visualized after staining with ethidium bromide। देखिए साफ है, इथिडियम ब्रोमाइड, क्लियर। बाकी लाइन दे रखा है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके कलर पे भी ध्यान रखिएगा, एक्सपोज करेगा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से, तो फिर ये क्या है, लाइट, कहाँ, एक मिनट, हम्म हम्म येलो कलर फॉलोड बाय, हाँ हाँ क्या आ गया ये चीज देखो, ये चीज, ठीक, याद। और ये भी सवाल पूछा हुआ है इल्यूजन, तो ध्यान रखिएगा। आइए नेक्स्ट, ठीक, अब हम बात करें क्या है, डीएनए फ्रैगमेंट आर क्या है, negatively charge due to phosphate group, ठीक। तो देखिए ए निगेटिवली चार्ज। नेक्स्ट हम बात करें which of the, uh, what is the criteria for DNA fragment movement on agarose gel during the electrophoresis। तो साइज पे डिपेंड करता है, जो जितना छोटा होगा वो उतना दूर होगा, जो जितने ज़्यादा साइज का होगा उतना पास होगा। दैट मीन्स क्या हो जाएगा, ये देख लीजिए, ठीक, A the smaller the fragment दूर मूव करेगा, क्लियर। आगे देख लीजिए, a gene whose expression help to identify transfer transformed cell into the is known as, तो क्या हो जाएगा, सेलेक्टेबल मार्कर, याद रखिएगा सेलेक्टेबल मार्कर। तो अब ये याद रखिएगा कुछ ऐसे हैं जो इस तरीके से, क्योंकि इकोलाई बैक्टीरिया में कोई भी क्या है Normal E coli bacteria does not carry resistant against these antibiotic. ठीक, आइए नेक्स्ट हम बात करें, आंसर देख लीजिए आगे क्या है, the process of the separation and purification of exposed protein before making is called, ठीक है, डाउन स्ट्रीम प्रोसेस। क्या हो जाएगा, डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस। और उससे पहले को क्या बोलेंगे, अप स्ट्रीमिंग प्रोसेस। और याद रखिएगा ये किस लिए, स्ट्रिक्टली कंट्रोल्ड फेनोमेनन है। और downstreaming processing and quality testing, ठीक है, from the product to product vary करता है, ठीक। तो ये आपका ये पूछा हुआ था। फिर ये भी पूछ देगा डाउन स्ट्रीम में क्या क्या इंक्लूड करता है, तो क्या है, सेपरेशन एंड प्यूरिफिकेशन। देखिए आंसर नेक्स्ट आ जाइए। अब देखो एसएम क्या है, asymptote in a logistic growth curve is, ठीक है, कर्व व्हेन क्या दे रखा है, k is equal to and the value of r also zero. तो यहां पर क्या है, curve is obtained a population growing in a habitat with a limited resource, के क्या है, कैरिंग कैपेसिटी होता है, शो इनिश कहाँ गया, इनिशियली अ लॉग फेज होता है, देन इस तरीके से अगर हम बात करें ऐसे, ठीक है, सॉरी ऐसे आ जाता है, ठीक है। तो देखिए देखिए, और इससे ये भी पूछ सकता है इक्वेशन देख करके कि इसको हम बोलते क्या है, ठीक। Since the resource for the growth क्या है, a for the growth for most of the animal and population are finite and become limiting sooner or later, तो मोर रियलिस्टिक क्या है, लॉगिस्टिक ग्रोथ। तो ध्यान रखिएगा आर वैल्यू जीरो नहीं, तो कैरिंग कैपेसिटी क्या होना चाहिए, द, जो देखो क्या हो जाएगा बराबर, ये देखिए अब इस पे फॉर्म आप तो D N upon D T is equal to R N, अगर हम माइनस करेंगे इसको तो क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो ये तो कह रहा है एसिम्प्टोमेटिक लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व, मतलब पूरा नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जब क्या है कैरिंग कैपेसिटी क्या है पॉपुलेशन को पूरा का पूरा सेटिस्फाई कर देगा और फिर फर्दर ऐड नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज हो जाएगा क्लियर, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे। नेक्स्ट हम बात करें माइकोराइजिया आर म्यूचुअलिज्म हम बात करेंगे, ठीक है, ये दे रखा है, बाकी एग्जांपल दे रखा है, ध्यान रखिए। आइए नेक्स्ट हम बात करें क्या है, विच इकोसिस्टम मैक्सिमम, तो क्या है Forest ecosystem, tropical rain forest, ठीक, आउट ऑफ NCERT है। देखिए आइए नेक्स्ट हम बात करें तो क्या है, presence of the plant arrange, ये भी आउट ऑफ NCERT है। तो ये टोटल कितने, 5 होते हैं और किसमें, trop depending upon their height. तो tropical rain forest have 5 vertical strata, मतलब स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में बोल रहा है क्या, स्ट्रेटिफिकेशन, क्लियर। तो इसका आंसर आपको ये मिल जाएगा, देख लीजिए, क्लियर। अब नेक्स्ट हम बात करें Alexander von Helmont describe for the first time क्या, स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप। तो देखिए ये सारी चीजें, ये आपका इक्वेशन है, तो इक्वेशन भी पूछ सकता है और कौन क्या क्या रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए ये चीज हो गया आपका स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप। नेक्स्ट हम बात करें which of the following is related to ex situ, मतलब away from the natural habitat, ठीक है, तो of threatened animals and plants, तो क्या हो जाएगा, डी आपका हो जाएगा, ठीक है। देखिए एक्स सी टू और आपका आंसर डी है, क्लियर। तो देख लीजिए नेक्स्ट हम बात करें, यहां पर डायरेक्ट है, कुछ नहीं करना। आगे the region of biosphere reserve which is largely protected and where no human activities is allowed, ठीक है, तो ये भी आपके NCERT से बाहर, ठीक है। तो देखिए यहां पर टोटल कितना, 3 होता है, तो कोर जोन जहां पर नहीं ह्यूमन रेस्ट्रिक्टेड होता, विदाउट एनी ह्यूमन इंटरफेरेंस, तो देखिए ये क्या हो गया आपका answer D, out of NCERT. Last अब देखिए क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, which one of the following statement is not valid for aerosol, ये भी आपके NCERT से बाहर का सवाल है, क्लियर। तो देखो एरोसोल कैन कॉज, ठीक है, various problem to the agriculture through its direct or indirect effect on plant. However, continuous increase air pollution may represent a persistent and largely irreversible threat to the agriculture. ठीक है, तो क्या है, they alter, they can increase the, हाँ अब क्या, अभी ये एग्रीकल्चर को थ्रेटन कर रहा है, that means they cause increase agriculture productivity नहीं, ठीक है, दैट मींस एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को कम करता है, ठीक है। तो ये था आपका पूरा 90 क्वेश्चन। तो देखो टोटल क्वेश्चन 90 होते हैं, उनमें से 77 question direct from the NCERT, simple NCERT पढ़ने से, और रिमेनिंग क्या है 13 questions from not direct from the NCERT, ठीक है। तो ये पूरा एक्सप्लेनेशन था, चलो आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। देखो पूरा एक्सप्लेन करने में हमें टाइम लगता है, इसलिए आपको इतने टाइम लगे हैं, तो इसको अच्छे से पढ़िएगा, प्लीज़ प्लीज़ रिवीजन कीजिएगा। NEET 2020 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये लेक्चर यहाँ कंप्लीट करते हैं, ओके।